इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है FamiSafe ने, जिसकी मदद से आप अपने आप को और अपने फैमिली को सोशल मीडिया पे रख सकते हो प्रोटेक्टेड। इसको आप अपने फ़ोन से या पीसी के डैशबोर्ड से कर सकते हो एक्सेस। पीसी पे आपको मिलते हैं एडिशनल फीचर्स जिसका फ़ायदा उठा सकते हो। इस सॉफ्टवेयर पे चल रहा है तीन दिन का फ्री ट्रायल, तो इसको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से डाउनलोड करने पे आपको तीन दिन का फ्री ट्रायल मिलता है, या फिर अपने एंड्रॉइड के ऐप स्टोर, प्ले स्टोर पर जाके डायरेक्टली FamiSafe टाइप करके आप इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके अपने एंड्रॉइड या आईफोन पे इंस्टॉल कर सकते हो। FamiSafe लेके आया है आपके लिए iPhone 12 का गिव अवे। इसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जिस पे क्लिक करके आप इस वाले पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको बहुत ही एक सिंपल सा सर्वे लेना है कि आपके तीन सबसे फेवरेट सोशल मीडिया एप्लीकेशन कौन से हैं। यहाँ पे तीन सोशल मीडिया एप्लीकेशन सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद I am a parent, kid या अदर पे क्लिक कर लीजिए और अपना ईमेल आईडी डालकर यहाँ पे सबमिट कर लीजिए। इनका जो गिव अवे का रिजल्ट है इनके ही वेबसाइट पे आपको देखने मिलेगा। सारे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेकआउट जरूर कीजिए। हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। एप्पल के इवेंट को 15 सितंबर को जो होने वाला है 2020 को, उसको लेस देन 24 आवर्स बाकी है। इंडिया में ठीक रात के साढ़े दस बजे इवेंट शुरू हो जाएगा। आप उसको यूट्यूब पे देख पाएंगे, एप्पल के वेबसाइट पे देख पाएंगे। यहाँ पे कुछ last minute predictions के बारे में बात करें दोस्तों, काफ़ी सारी जो है इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि मैक्सिमम जो लीकर्स है, चाहे वो जॉन प्रॉसर हो, डुआन रुई हो या फिर मार्क गर्मन हो, सभी का बोलना एक ही बात है कि iPhone 12 सीरीज जो है कल के इवेंट में एप्पल लॉन्च नहीं करेगा। हो सकता है कि एप्पल कुछ सरप्राइज दे दे और लॉन्च कर दे, लेकिन मैक्सिमम लोगों का 90% जो लीकर्स है उनका यही मानना है कि कल का जो इवेंट होगा उसके अंदर आईफोन्स लॉन्च नहीं होंगे। आईफोन्स एक और इवेंट में लॉन्च होंगे जो कि अक्टूबर में होने जा रहा है। तो अगर आईफोन्स लॉन्च नहीं होंगे, जो कि काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है, मैं जानता हूँ आप लोग बहुत ज़्यादा इंतजार करते हैं, आपको प्राइसिंग जाननी थी जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, ताकि आप पुराने आईफोन जो आईफोन 11 सीरीज़ है, टेन are है, उसके ऊपर कितना प्राइस ड्रॉप होगा वो जान सके, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा लोग इंटरेस्टेड है। ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं आईफोन जो नए आते हैं, तो सबके लिए अफोर्डेबल नहीं होते। लेकिन यहाँ पे कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें जो है कल के इवेंट में लॉन्च होगी, तो आइए देखते हैं वो क्या चीज़ें होने वाली है और क्या चीज़ें जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग रहेगी इसके अंदर। तो एप्पल वॉच के जो लवर्स है उनके लिए वॉच सीरीज 6 जो है ये आने के पूरे पूरे चांसेस है। इवेंट का नाम भी टाइम फ्लाइज रखा हुआ है एप्पल ने, तो यहाँ पे टाइम और फ्लाइज यानी कि एयर जो आईपैड आने वाला है उससे रिलेटेड कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन जरूर इसके अंदर है, कुछ ना कुछ हिंट है। तो यहाँ पे एप्पल वॉच सीरीज 6 जो है आने के 100% चांसेस है, जो कि सीरीज 5 के ऊपर एक मार्जिनल इंप्रूवमेंट होगा, बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट नहीं, लेकिन एक मार्जिनल इंप्रूवमेंट होगा। और यहाँ पे सीरीज 6 एप्पल वॉच जरूर आएगी। अगली जो चीज़ यहाँ पे एप्पल वॉच जो लोग फर्स्ट टाइम लेना चाह रहे हैं उनके लिए खास तौर पे एप्पल निकाल सकता है एप्पल watch se. अब इसका नाम SE तो शायद नहीं होगा, लेकिन इसको SE बोल रहे हैं बहुत सारे लीकर्स, क्योंकि ये भी एक स्पेशल एडिशन होगी आईफोन SE जैसी, जहाँ पे आपको पुरानी बॉडी के अंदर नए इंटरनल्स देखने मिलेंगे। मोस्ट प्रॉब्ली सीरीज थ्री की बॉडी के अंदर या सीरीज फोर की बॉडी के अंदर आपको सीरीज फाइव के काफ़ी सारे इंटरनल्स देखने मिलेंगे, लेकिन उसमें ईसीजी नहीं होगा और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी नहीं होगा। तो वो एक काफ़ी एक अच्छी डील हो सकती है। यहाँ पे सीरीज फाइव है, सीरीज थ्री और सीरीज थ्री आज के ज़माने के हिसाब से भी एक बहुत अच्छी घड़ी है जिसको आप रेगुलरली यूज़ कर सकते हैं। और इसके अंदर अगर इंप्रूव्ड इंटरनल्स आपको देखने मिलेंगे जहाँ पे आपको एक बेहतर चिपसेट देखने मिलेगा, तो ये काफ़ी कमाल की बात हो सकती है और अफोर्डेबल प्राइस पे। अगली चीज़ यहाँ पे दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और आज का जो माहौल बना हुआ है पैंडेमिक वाला, जहाँ पे सब work from home, study from home कर रहे हैं, वहाँ पे आईपैड एट जनरेशन जो कि आईपैड सेवन जनरेशन का सक्सेसर होगा, इंप्रूव चिपसेट के साथ आपको देखने मिलेगा। मोस्ट प्रॉब्ली इसमें एप्पल का ए ट्वेल्व बायोनिक चिपसेट देखने मिलेगा, जो कि पुराने वाले आईपैड से, आईपैड सेवन जनरेशन से काफ़ी एक बड़ा अपग्रेड होगा। बॉडी बिल्कुल आईपैड सेवन जनरेशन जैसी ही रहने के पूरे पूरे चांसेस है, ताकि प्राइस जो है उसको लो रख सके, ताकि जो एंट्री लेवल कस्टमर है वो उसको ले सके। और अगली चीज़ आने वाली है जिसके लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, वो है आईपैड एयर फोर्थ जनरेशन। यहाँ पे आईपैड प्रो की पूरी बॉडी और डिज़ाइन देखने मिलेगा आपको, और इसका जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है और पावर बटन है वो एक दूसरे के साथ जो है इंटीग्रेटेड होंगे। फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है वो पावर बटन में ही आपको देखने मिलेगा, लेकिन जो इसका डिस्प्ले होगा 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला नहीं बल्कि 60 हर्ट्ज वाला होगा, जो इसको अफोर्डेबल बनाएगा और एक बहुत अच्छे फॉर्म फैक्टर में आईपैड प्रो जैसे आपको देखने मिल सकता है iPad Air 4। iPad Air 4 के अंदर आपको और इंप्रूव चिपसेट देखने मिल सकता है। अभी कौन सा होगा आप नहीं बताया जा सकता, कल के इवेंट में आपको सारी बातें पता चल जाएगी। जॉन प्रॉसर ने आज ही एक और चीज का लीक भी हमको बताया कि एप्पल के एयर टैग्स कल के इवेंट में भी आ सकते हैं, आईफोन वाले इवेंट में आ सकते हैं या फिर कभी और आ सकते हैं। लेकिन इसका जो कॉन्सेप्ट है इन्होंने एक्चुअल वीडियो से निकाल कर एक कॉन्सेप्ट क्रिएटर है उनके जरिए से इसको बनाकर जो है आप लोग के सामने लेके आया, ताकि इनका जो सोर्स है जिसने उनको वीडियो बना के भेजा है, ऑब्वियसली एप्पल में काम करता होगा, उस तक जो है कोई भी प्रॉब्लम ना पहुंचे। तो यहाँ पे जो फोटोज और इमेजेस आप देख रहे हो ये एप्पल के एयर टैग्स के है। एप्पल के एयर टैग्स क्या करेंगे, इसके अंदर जो है अल्ट्रा वाइड बैंड वाली टेक्नोलॉजी आपको देखने मिलेगी, जो कि नए आईफोन 11 सीरीज के अंदर है, 12 में भी आएगा और एप्पल धीरे धीरे अपने सारे प्रोडक्ट्स में इसको लेके आ रहा है। तो इसको आप अपने कोई भी प्रोडक्ट के साथ रख सकते हो और उसको जो है ढूंढने में आपको बहुत ज़्यादा आसानी होगी और अपने आईफोन के ज़रिए से, फाइंड माई ऐप के ज़रिए से आप उसकी प्रिसाइज लोकेशन जो है वो पता कर पाएंगे। तो कोई भी चीज़ें आपकी जो है खो नहीं जाएगी अगर आप एप्पल के एयर टैग्स का इस्तेमाल करेंगे। एक बहुत ही अच्छी टेक्नोलॉजी है और अल्ट्रा वाइड बैंड जो टेक्नोलॉजी है एप्पल की, उसको काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट्स के अंदर एप्पल इंटीग्रेट करने जा रहा है। तो ये थी दोस्तों लास्ट मिनट प्रेडिक्शंस कल के इवेंट से रिलेटेड। मैं जानता हूँ आप भी मेरी तरह बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, आप भी जो है एप्पल के प्रोडक्ट्स के बहुत ज़बरदस्त एडमायरर है, तो इस वजह से मैंने आज का वीडियो बनाया ताकि कुछ जो एक्साइटमेंट मेरे अंदर है वो मैं आपके साथ भी शेयर कर सकूँ। तो बस यही था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.